ब्रेक के बाद एक बार आपका फिर से इस्तकबाल है दुनिया जहाद से निराला टीवी शो हिंदुस्ता हमारा में अब बारी है किरदार पेश करने की आदाब मैं हूँ हेमन मिश्रा किरदार में आप सभी का इस्तकबाल है आज हम बात कर रहे हैं फिल्म कच्चे धागे और उसके एक एहम किरदार आफताप की और इस पूरे सब्जेक्ट पर बात करने के लिए हमारे साथ मौझूद है हमार सीनिमा की एडिटर और मुल्की जानी मानी फिल्म क्रिटिक गीता सिंग जी गीता जी बॉलिवुड ने वैसे तो बहुत सी एक्शन थिलर फिल्म में बनाई है लेकिन कच्चे धागे उन फिल्मों में कितनी अलग है और कितनी जुदा है बॉलिवुड में एक्शन फिल्म में हमेशा से बनती रही है कच्चे धागे 1999 में आई फिल्म थी और इस फिल्म को हम इसलिए अलग कह सकते हैं कि इस फिल्म में एक एक्शन अर्जे देवगन का action उस दौर का एक ऐसा action ता जो raw था तो उस तरह का action दर्शकों को देखने के लिए मिला कच्छे धागे टाइटल की इससे पहले भी एक film आ चुकी थी उस film में और इस film में कितना difference था इससे पहले जो Bollywood में कच्छे धागे film बनी थी उससे इसकी कहानी बिलकुल जुदा थी वो कहानी रिलेशन्शिप्स के एमोशन्स पर थी और इस फिल्म की कहानी एक्शन और स्मगलिंग के बेस करके मिलन लुथुरिया ने बनाई थी आफताप के किरदार की बात करें तो फिल्म में कितने मोड़ थे इस किरदार को लेकर के आफताप के किरदार की रूप में अज़े देवगन एक बार फिर से हमें नाजायज औलाद के रूप में नज़र आये फिल्म में इनकी कहानी इसी रूप में आगे चलती है और पूरी फिल्म में इनका कन्फरंट इनके अपने सौतेने भाई के साथ होता है जिसकी भूनी का सैफली खानने निभाई थी इस फिल्म के अंदा मनीशा कुरेला और अजे देवगन की लव स्टोरी को एक अच्छे रूप में दिखाने की डिरेक्टर की कोशिश रही थी फिल्म के संगीत के बारे में आप से जानना चाहेंगी कच्छे धागे हमेशा अपने संगीत के लिए याद की जाती रही क्योंकि इस फिल्म का म्यूजिक नुसर्थ फतेली साथ ने दिया था और ये शाद पहली फिल्म थी जब उन्होंने बॉलिवुड सिनेमा में अपना म्यूजिक दिया था और उनके लगबग सारे ही गाने उनके फिल्म में हैं जो पहले से उन्होंने कंपोस किये थे लेकिन उन्हें सुक्विंदर और लता मंगेशकर की आवाज में और बकु भी इन गानों को दुबारा रीक्रेट किया और रही बात फिल्म के डिरेक्शन की तो मिलन लुथिरिया ने इस फिल्म को डिरेक्ट किया है और उन्होंने इस से पहले महिश भट की असिस्टन के रूप में कई फिल्मों में काम किया तो उनकी इस फिल्म में महिश भट की चाप भी पूरी नजर आती है शुक्रिया कीता जी आज के किरदार में बस इतना ही अगले अपिशोड में फिर होगी आपसे मुलाकात एक नए किरदार के साथ तब तक के लिए खुदा आफिस किरदार की पेशकर्ष के बाद अब वक्त है सियासी संनाटों से ढूंड लाने की कुछ ऐसी खामोशियों को जो खबर बनने से पहले की आहटे हैं तो लीजे पेशे आज का मिर्च मसाला जैसी की उमीद जताई जा रही है कि 2014 में मरकज में NDA नीत हुकूमत की दावेदारी मजबूत हो सकती है ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर मरकज में ऐसी कोई हुकूमत बन सकती है तो उसमें प्रकाश सिंग बादल, नितीश कुमार, रमर सिंग, शिवराज सिंग चोहान सरी के इलाकाई सूर्माओ को खासी एहमियत मिल सकती है इसे देखते हुए सुखबीर सिंग बादल पंजाम में तरक्कियाती मनसूबों को लेकर खासे सरगर्म हो गए हैं पंजाम में इन दिनों बिजली वा बेरोजगारी दो एहम परेशानिया मुह बाए खड़ी हैं ऐसे में जब सुखबीर अपने परिवार के साथ छुटियां बिताने हफ्ते के आखिर में दिल्ली आते हैं तो यहां आए दिन एहम कारोबारियों से मुलाकात कर रहे हैं जैसे राकेश भारती मित्तल, अतुलपुंज, गौतम थापर, मनोज गौड, मालविंदर सिंग बगैरा सुखबीर सिंग इन कारोबारियों से पंजाम में नए प्रोजेक्स लगवाने को कहते हैं और इसके लिए अपनी हुकूमत के जानिब से पूरी मदद देने का वादा भी कर रहे हैं आज के एपिसोड में हम मुंबई के दादर इलाके में रहने वाले शमशात अंसारी का पेगाम शामिल कर रहे हैं वो कहते हैं कि हिंदुस्ता हमारा एक ऐसा प्रोग्राम है जो कौम के मसाइल की सबसे सचे तरीके से शिनाखत कराता है उन्हें आवाम सेग्मेंट भी बहुत पसंद है उनका मानना है कि ये आम आदमी के जजबातों को दुनिया के सामने रखने का बहतरीन सर्या है इनकी ख्वाइश है कि मुल्क के मुक्तलिफ सूव के लोगों को भी इसमें शामिल किया जाए शुक्रिया शम्शा सहब हमारी होसला अवजाई के लिए आज का हमारा ये एपिसोड आपको कैसा लगा ये बताने के लिए आप भी हमसे इस पते पर राप्ता कायम कर सकते हैं यकीन मानिए आपका हर एक मश्वरा हमारे लिए बेहत कीमती है खुदा हमको ऐसी खुदाई ना दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई ना दे खताबार समझेगी दुनिया मुझे अब इतनी ज्यादा सफाई न दे आज के एपिसोड में बस इतना ही कल फिर होती है मुलाकात इसी वक्त इसी चैनल पर इसी प्रोग्राम में तब तक के लिए मैं तृदी ब्रहमन अपनी कोहोस्ट साइमा खान और इंटियाई टीवी की पूरी टीम के साथ आपको कहना चाहता हूँ अलविदा आप खुश रहें सलामत रहें आबाद रहें खुदा हाफ़स खुदा हाफ़स हजरत निजाम الدین दरगा के सजजादा नशीन पीर खुआजा अफदल निजामी की नीची जिन्दगी उनके होसले जजबे और नजरिये से वाकिफ होंगे कल के एपिसोड में जो ये वतन जिन्दा है तेरी जिन्दगानी में है जितना है तेरा उतना है मेरा सूरज है तेरा मेरा सवेरा जितना है तेरा उतना है मेरा हम जहां से भी ज्यादा है प्यारा ये हिंदुस का हमारा हम गुल है इसकी ये गुलिस का हमारा जो खिस्त्यादा हमारा जो खिस्त्यादा हमारा हम जो ताहा भारा झाँ